वर्ल्ड कप का आगाज शुरू, जानिए कौन से नए नियम हुए शामिल। नमस्कार, मैं मीरा पांडे और आप देख रहे हैं the Khabardar news. क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट का महाकुंभ यानी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 16 अक्टूबर से शुरू होने वाला है। यह आठवां टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है। 2007 से अब तक यह सिर्फ दूसरा मौका है जब लगातार दो साल में दो बार इस टूर्नामेंट का आयोजन हो रहा है। पिछले साल अक्टूबर नवंबर में ही यूएई में सातवां वर्ल्ड कप खेला गया था। असल में पिछला टूर्नामेंट 2020 में ही होना था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण इसे एक साल टालना पड़ा। इससे पहले 2009 और 10 में लगातार दो साल दो बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ था। टीम इंडिया अपना पहला मैच दिवाली के एक दिन पहले 23 अक्टूबर को खेलने वाली है। इस बार के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का होस्ट ऑस्ट्रेलिया है। टूर्नामेंट के सभी मैच ऑस्ट्रेलिया के सात अलग-अलग शहरों में खेले जाएंगे। भारत सहित सभी टीमें ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुकी हैं। टूर्नामेंट का फाइनल 13 नवंबर को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम सुपर 12 राउंड से उतरेगी। पिछली बार की तरह इस बार भी वर्ल्ड कप में 16 टीमें हिस्सा ले रही हैं। क्वालिफाइंग मुकाबले में 16 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक खेले जाएंगे। क्वालिफाइंग राउंड के लिए आठ टीमों को 4-4 के दो ग्रुप में बांटा गया है। इन्हें ग्रुप ए और ग्रुप बी नाम दिया गया है। दोनों ही ग्रुप से टॉप दो टीमें सुपर 12 राउंड के लिए क्वालिफाई करेंगी। अब जान लीजिए क्वालिफाइंग राउंड और मुख्य ग्रुप स्टेज की टीमें कौन सी हैं। क्वालिफाइंग राउंड में Netherlands, Sri Lanka, UAE, Namibia, Ireland, West Indies, Scotland और जिम्बाब्वे शामिल हैं। सुपर 12 की टीमों को भी दो ग्रुप में बांटा गया है, जिन्हें ग्रुप एक और ग्रुप दो के नाम दिया गया है। ग्रुप एक में इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान शामिल हैं, तो वहीं ग्रुप दो में बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। सुपर 12 टीमों के बीच 30 मैच खेले जाएंगे, जिसके बाद इनमें से चार टीमें सेमीफाइनल में पहुंचेंगी। पूरे टूर्नामेंट में कुल 45 मैच खेले जाएंगे। अब बात करते हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की प्राइज मनी की। वर्ल्ड कप का प्राइज मनी पूल पाँच दशमलव छह मिलियन डॉलर यानी करीब छियालीस करोड़ आठ लाख रुपए का है। तेरह नवंबर को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड पर होने वाले फाइनल में ट्रॉफी जीतने वाली टीम को एक दशमलव छह मिलियन डॉलर यानी तेरह करोड़ सत्रह लाख रुपए मिलेंगे। वहीं रनर अप टीम को छह करोड़ साठ लाख रुपए मिलेंगे। टूर्नामेंट के अंत में सेमीफाइनल से बाहर होने वाली दो टीमों को चार लाख डॉलर और बाकी बची आठ टीमों को सत्तर हजार डॉलर रुपए मिलेंगे। सुपर बारह फेज के तीस मैचों में हर एक मैच जीतने पर टीमों को चालीस हजार डॉलर मिलेंगे। वहीं अगर बात पॉइंट्स की करें तो ग्रुप स्टेज में हर मैच में जीत हासिल करने वाली टीम को दो पॉइंट दिए जाएंगे। मैच टाई होने की स्थिति में सुपर ओवर से फैसला होगा। सुपर ओवर मुमकिन नहीं हो पाया या मैच रद्द हो गया तो दोनों टीमें को एक एक पॉइंट मिलेगा। मैच हारने वाली टीम को कोई पॉइंट नहीं मिलेगा। ग्रुप स्टेज में अगर दो टीमों के पॉइंट समान रहे तो उनके बीच जीत की संख्या और रन रेट के आधार पर यह फैसला होगा कि आने में आगे कौन सी टीम बढ़ेगी। टूर्नामेंट के सबसे दराज और युवा टीम। सबसे उम्रदराज टीम ऑस्ट्रेलिया है, जिसकी औसत उम्र इकतीस दशमलव तेरह है। वहीं सबसे युवा टीम अफ़गानिस्तान है, जिसकी औसत उम्र तेईस दशमलव तिहत्तर है। सबसे युवा खिलाड़ी यूएई के अयान अफजल खान है, उनकी उम्र 16 साल तीन सौ चौंतीस दिन है। सबसे उम्रदराज खिलाड़ी नीदरलैंड के स्टीफन मायवर्ग हैं, जिनकी उम्र अड़तीस साल दो सौ उनतीस दिन है। अब बात करते हैं नए नियमों की। 20 सितंबर 2022 को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने इंटरनेशनल क्रिकेट के कई नियमों में बदलाव किए। एक अक्टूबर से ये सभी बदलाव इंटरनेशनल क्रिकेट में लागू कर दिए गए हैं, जिसका मतलब साफ है कि 16 अक्टूबर से शुरू हो रही टी-20 वर्ल्ड कप भी इन बदले हुए नियमों के साथ खेला जाएगा। आगे डिटेल में जानिए क्या है बदले हुए नियम। स्ट्राइक पर खड़े बैटर के बॉल खेलने का अधिकार। नियम है कि खेल के दौरान बल्लेबाज के बैट के कुछ हिस्से को या बल्लेबाज को पिच के अंदर होना ही होता है। यदि बल्लेबाज पिच से बाहर आकर बॉल खेलने की कोशिश करता है तो अंपायर उसे डेड बॉल घोषित कर सकता है। यदि कोई गेंद बल्लेबाज को पिच से बाहर आकर खेलने के लिए मजबूर करती है तो उसे नो बॉल माना जाएगा। फील्डिंग टीम की ओर से कोई अनफेयर मूवमेंट, यदि गेंदबाज रनरअप के दौरान जानबूझकर या गलती से कोई अनफेयर मूवमेंट करता है तो अंपायर बैटिंग कर रही टीम को पांच पॉइंट दे सकती है। इसके साथ ही उस बॉल को डेड बॉल भी घोषित किया जा सकता है। मार्केटिंग नहीं, रन आउट। यदि नॉन स्ट्राइक एंड पर खड़ा बल्लेबाज क्रीज से बाहर है और गेंदबाज ने अब तक बॉल की डिलीवरी नहीं की और ऐसे भी गेंदबाज नॉन स्ट्राइकर एंड के थ्रो कर दे तो बल्लेबाज आउट माना जाएगा। इसे मार्केटिंग कहा जाता है, जिसके बदले नियमों के हिसाब से इसे रन आउट की श्रेणी में रखा जाएगा। कैच आउट नियम, जब कोई बल्लेबाज कैच आउट होता है तो उसकी जगह पर आने वाला नया बल्लेबाज ही स्ट्राइक लेगा। भले ही कैच होने के दौरान दोनों बल्लेबाज रन ले करने के लिए क्रॉस कर रहे हों, लेकिन नए बैटर को स्ट्राइक एंड पर आना जरूरी होगा। इसके पहले तक नया बल्लेबाज नॉन स्ट्राइक एंड पर आता था। बॉल पॉलिश करने के लिए लार का इस्तेमाल पिछले दो साल से इंटरनेशनल क्रिकेट में बॉल पॉलिश करने के लिए लार के इस्तेमाल पर अस्थायी रोक थी। ऐसा कोविड प्रोटोकॉल्स की वजह से किया गया था, लेकिन अब इसे परमानेंट कर दिया गया है। अब कोई भी खिलाड़ी बॉल पॉलिश करने के लिए लार का इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। बने रहें द khabardar news के साथ। धन्यवाद।